स्वागत है बच्चों हमारे चैनल पर। हम आपके लिए लेकर आए हैं कक्षा नौ विज्ञान विषय की कार्यपुस्तिका उपचारात्मक शिक्षण में से कार्यपत्रक नंबर उनतीस। इससे पहले के कार्यपत्रक हमने अपने चैनल पर डाल रखे हैं, यदि आपने नहीं देखे हैं तो अवश्य देख लें। विषय वस्तु दी हुई है परमाणु और अणु, अधिगम बिंदु है हमारे आसपास के पदार्थ एवं अवस्था परिवर्तन और संदर्भ है कक्षा नौ अध्याय एक। प्रश्न नंबर एक है, आपके परिवेश में पाए जाने वाले किन्हीं दो दो ठोस, द्रव और गैसीय पदार्थों को सूचीबद्ध कीजिए। तो ठोस पदार्थों में बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन हमने यहाँ लिखा है लकड़ी और लोहा। द्रव में भी बहुत सारी चीज़ें हैं, दूध, तेल, इसके अलावा पानी, चाय, कॉफ़ी, बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको हम द्रव में लिख सकते हैं। गैस में धुआं, हम आसपास में अपने कहीं ना कहीं धुआं देखते ही हैं, वाहनों से निकला धुआं, चिमनियों से निकला धुआं, और दूसरा जलवाष्प हमारे चारों ओर हमेशा मौजूद रहती है। प्रश्न नंबर दो है, नीचे दिए गए पदार्थों की अवस्थाओं को लिखिए। बर्फ ठोस अवस्था है, पानी द्रव अवस्था है, तो यहाँ ठोस लिख देंगे, यहाँ द्रव लिख देंगे, और जलवाष्प गैस अवस्था है तो यहाँ गैस लिख देंगे। प्रश्न नंबर तीन है, रिक्त स्थानों की पूर्ति उचित शब्द द्वारा कीजिए। पदार्थों के कणों के मध्य रिक्त स्थान होता है। द्रव के वाष्प में परिवर्तन होने की प्रक्रिया को वाष्पीकरण कहते हैं। गर्म खाने की गंध दूर तक वायु के द्वारा हम तक पहुंचती है। जिस न्यूनतम तापमान पर ठोस पिघलकर द्रव बन जाता है वह तापमान उस पदार्थ का क्या कहलाता है? गलनांक कहलाता है। वह तापमान जिस पर द्रव उबलने लगता है क्वथनांक कहलाता है। द्रव अवस्था में परिवर्तित हुए बिना ठोस अवस्था से सीधे गैसीय अवस्था में बदलने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ऊर्ध्वपातन कहते हैं। प्रश्न नंबर चार है, गर्मियों में हमें सूती कपड़े क्यों पहनने चाहिए? क्योंकि सूती कपड़े पसीने को अवशोषित कर लेते हैं तथा शरीर से चिपकते नहीं हैं, इसलिए गर्मियों में सूती वस्त्र पहनने चाहिए। तो इस तरह से बच्चों यह है हमारा कार्यपत्रक नंबर उनतीस कंप्लीट होता है। आगे के कार्यपत्रक देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल से। धन्यवाद।